Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन लेके आई हूँ। तो देखिए, आज के सेशन में हम उत्तराखंड के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके आगामी Kanishth sahayak के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारे सेशन में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आपको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, वीर चंद सिंह गढ़वाली अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? देखिए, वीर चंद सिंह गढ़वाली अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान स्थापित किया गया है ऋषिकेश में। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, इसको इन शॉर्ट एम्स बोला जाता है। तो एम्स की स्थापना वर्ष 2004 में ऋषिकेश में की गई, जिसने फरवरी 2014 से अपना कार्य शुरू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के किस नगर में बहुराष्ट्रीय कंपनी हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड द्वारा अपनी फैक्ट्री स्थापित की गई है? तो देखिए, उत्तराखंड के हरिद्वार नगर में बहुराष्ट्रीय कंपनी हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड द्वारा अपनी फैक्ट्री स्थापित की गई है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड में शरदोत्सव निम्न में से कहाँ मनाया जाता है? देखिए, शरदोत्सव की बात करें तो ये मसूरी, अल्मोड़ा, रानीखेत सभी जगह मनाया जाता है। तो उपयुक्त सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए, शरदोत्सव पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए अल्मोड़ा, मसूरी, रानीखेत, पिथौरागढ़, चमोली आदि पर्वतीय क्षेत्रों में आयोजित किया जाता है और शरदोत्सव के दौरान पर्यटकों का मनोरंजन करने के साथ साथ उनका स्वास्थ्य वर्धन भी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस स्थल पर विकास मेला लगता है? तो देखिए, विकास मेले का आयोजन किया जाता है कहाँ पर? टिहरी गढ़वाल में। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और देखिए, विकास मेले के अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारे मेले लगते हैं टिहरी में, तो उनको भी आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पे विकास मेले के अलावा एक और मेला लगता है जिसका नाम है रणभूत। रणभूत कौतिक या रणभूत मेला कहाँ पर लगता है पूछा जाए तो टिहरी में लगता है। और इस मेले में कौन सा नृत्य किया जाता है? भूत नृत्य किया जाता है। और इसके अलावा एक प्रसिद्ध मेला और है जिसका नाम है मौण मेला। और इस मौण मेले से अक्सर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आयोग के द्वारा। तो मौण मेला किस नदी पर लगता है ये पूछा गया था पहले। मौण मेला कहाँ पर लगता है? टिहरी गढ़वाल में लगता है। और किस नदी पर लगता है यह मेला? अलगाड़ नदी के तट पर। अलगाड़ नदी पर यह मेला लगता है और मौण मेले में मछलियों को पकड़ने का रिवाज है। इसके अलावा कुंजापुरी पर्यटन विकास मेला, कुंजापुरी पर्यटन विकास मेला भी आपके टिहरी गढ़वाल में लगता है, टिहरी के नरेंद्र नगर में लगता है और ये मेला टिहरी में आश्विन नवरात्र में लगता है। और इसके अलावा आपसे पूछा जाए कि क्यूंसर मेला कहाँ पर लगता है, तो क्यूंसर का मेला ये भी आपके कहाँ पर लगता है, टिहरी में लगता है, टिहरी के जौनपुर में, जौनपुर में क्यूंसर नाम का मेला लगता है और यहाँ नागराजा देवता के रूप में पूजा होती है। और सेम मुखेम मेला ये कहाँ लगता है, देखिए सेम मुखेम मेला भी टिहरी में लगता है। 26 नवंबर को सेम मुखेम मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है, सेम मुखेम मेले का आयोजन टिहरी गढ़वाल में होता है। इसके अलावा सुरकंडा, सुरकंडा मेला भी आपके कहाँ पर, टिहरी में लगता है। टिहरी के चंबा में इसका आयोजन किया जाता है। वीर गब्बर सिंह मेला कहाँ लगता है पूछा जाए तो वीर गब्बर सिंह मेला भी आपके टिहरी में ही लगता है। टिहरी के चंबा में इस मेले का आयोजन किया जाता है। कब किया जाता है, 21 अप्रैल को। 21 अप्रैल को यह मेला लगता है। नाग टिब्बा मेला ये भी टिहरी में लगता है। टिहरी के जौनपुर परगने में नाग टिब्बा मेला लगता है। कैलापीर का मेला भी टिहरी में ही लगता है। और घंटाकर्ण मेला, इसके अलावा आपका संतुरा देवी का मेला, ये सभी मेले आपके टिहरी गढ़वाल में लगते हैं। इनको आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा नगर आश्रम सिटी के नाम से जाना जाता है? देखिए आश्रम सिटी के नाम से जाना जाता है कौन सा नगर? ऋषिकेश। बहुत सारे आश्रम हैं यहाँ पे, इसलिए ये आश्रम सिटी के नाम से जाना जाता है। ये आपको याद रखना है। और कौन-कौन से आश्रम यहाँ पर स्थित हैं ये आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आपसे पूछा जाए कि शिवानंद आश्रम कहाँ पर स्थित है? शिवानंद आश्रम, शिवानंद आश्रम आपके कहाँ पर है? ऋषिकेश में स्थित है। और वर्ष 1986 में ऋषिकेश के शिवानंद आश्रम के पास राम झूला पुल बनाया गया था। और इसके अलावा स्वर्ग आश्रम, स्वर्ग आश्रम आपकी कहाँ पे है? ऋषिकेश में है और इसकी स्थापना विशुद्धानंद ने की थी, ये आपको याद रखना है। और विशुद्धानंद को काली कमली वाला संत कहा जाता है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे। इसके अलावा देखिए बीट टल्स, बीटल्स आश्रम या इसको कौन सा महर्षि महेश योगी आश्रम भी कहा जाता है, तो ये भी आपका कहाँ पर है? ऋषिकेश में है। इसके अलावा देखिए ओंकारानंद, ओंकारानंद आश्रम भी कहाँ पर स्थित है? ऋषिकेश में स्थित है। और, और ओंकारा आश्रम की, ओंकारानंद आश्रम की स्थापना ऋषिकेश में कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। ओंकारानंद सरस्वती ने इस आश्रम की स्थापना की थी। तो बहुत सारे आश्रम हैं, इसलिए इसको आश्रम सिटी कहा जाता है। ऋषिकेश देहरादून का एक उपनगर है और ये गंगा और चंद्रभागा नदी के संगम पर स्थित है। ये आपको याद रखना है। कौन-कौन से आश्रम हैं इनको नोट कर लीजिए आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड के किस जनपद में मदमहेश्वर मंदिर स्थित है? देखिए मदमहेश्वर मंदिर किस जनपद में स्थित है, आंसर कीजिए जिन लोगों को आंसर आ रहा है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका रुद्रप्रयाग। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। मदमहेश्वर नाथ को द्वितीय केदार कहा जाता है। ये द्वितीय केदार यानी सेकंड नंबर का केदार है और यह मंदिर चौखंबा शिखर पर स्थित है। पांडव शैली में यह मंदिर निर्मित है। इसकी शैली पूछी जाए तो पांडव शैली याद रखेंगे। मदमहेश्वर नाथ मंदिर में भगवान शिव के नाभि की पूजा की जाती है और शीतकाल में यहाँ पूजा कहाँ पर होती है? ऊखी मठ में होती है। मदमहेश्वर नाथ की पूजा शीतकाल में कहाँ पर होती है? ऊखी मठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुलर भोज जलाशय किस जनपद में स्थित है? तो देखिए गुलर भोज जलाशय ये स्थित है आपके कहाँ पर? उधम सिंह नगर में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसके अलावा देखिए और कौन-कौन से जलाशय हैं यहाँ पे, ये भी पूछा जा सकता है आपसे, कौन-कौन से जलाशय या डैम यहाँ पे है, ये आप कमेंट करके बताएँ कमेंट सेक्शन में उधम सिंह नगर में। और देखिए हरिपुरा जलाशय, हरिपुरा जलाशय ये आपके कहाँ पर? गुलर भोज बाजपुर में स्थित है, तो इसीलिए इसको गुलर भोज जलाशय भी कहा जाता है। और उधम सिंह नगर जिले का बाजपुर नगर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? धूमा नदी के तट पर बसा हुआ है। बाजपुर का पुराना नाम अगर आपसे पूछ लिया जाए तो मुंडिया इसका पुराना नाम है। और बाजपुर नगर किसने बसाया था? कमेंट कीजिए जल्दी से कमेंट सेक्शन में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, टिहरी जनपद में मलेया ग्राम में पहाड़ों को काटकर चंद्रभाग नहर का निर्माण किसने किया था? तो देखिए यहाँ पे करेक्ट कर लीजिएगा, ये है आपका मलेथा गांव, मलेथा ग्राम। तो टिहरी जनपद के मलेथा ग्राम में पहाड़ों को काटकर चंद्रभाग नहर का निर्माण किया था किसने? माधो सिंह भंडारी ने। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और माधो सिंह को क्या कहा जाता है? गर्वभंजक, गर्व भंजक कहा जाता है माधो सिंह को। और माधो सिंह का जन्म मलेथा टिहरी गढ़वाल में हुआ था। माधो सिंह ने मलेथा की गुल का निर्माण किया था और मलेथा की गुल या सुरंग छेड़ाधार पहाड़ी पर बनाई गई और चकमा नदी या डांगर नदी से पानी निकाला गया था। और मलेथा की कुल की लंबाई कितनी है? लगभग 225 फीट इसकी लंबाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राजेंद्र सिंह जेठी किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं? तो देखिए राजेंद्र सिंह जेठी ये प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं किसके? मुक्केबाजी के। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उधम सिंह नगर निवासी अनवर जमाल किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो देखिए उधम सिंह नगर निवासी है अनवर जमाल, जो कि किस क्षेत्र से? फिल्म निर्देशन से संबंधित है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सौर ऊर्जा पर आधारित भानुताप यंत्र के आविष्कारक कौन है? देखिए सौर ऊर्जा पर आधारित भानु ताप यंत्र के आविष्कारक बताने हैं, तो इसके आविष्कारक हैं पंडित doctor Shri Krishna Joshi. Option D यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। डॉक्टर श्री कृष्ण जोशी भानुताप यंत्र के आविष्कारक हैं। डॉक्टर श्री कृष्ण जोशी का जन्म कहाँ पर हुआ था? अल्मोड़ा नगर के मकेड़ी में हुआ था। इनका जन्म कब हुआ था? 1864 में। और इन्होंने भानुताप हेलोथर्म यंत्र में वर्ष 1900 में लखनऊ में वाष्प इंजन को चलाकर वैज्ञानिकों को नई राह दिखलाई थी। ये आपको याद रखना है। और परिष्कृत भानुताप जनवरी 1903 में पेटेंट किया गया, जिसे भारत सरकार के गजट 1 जनवरी 1903 में प्रकाशित किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा परिषद का जो मुख्यालय है ये कहाँ पर स्थित है? रुड़की में। इसको याद रखेंगे। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और वहीं आपसे पूछ लिया जाए कि उत्तराखंड माध्यमिक शिक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो आपको याद रखना है कहाँ पर स्थित है? देहरादून में। देहरादून में उत्तराखंड माध्यमिक शिक्षा परिषद का मुख्यालय है। और उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? देखिए उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद वर्ष 2008 से कहाँ पर स्थित है? रामनगर में। ये आपको याद रखना है। तो उत्तराखंड माध्यमिक शिक्षा परिषद, उत्तराखंड विद्यालयी शिक्षा परिषद और उत्तराखंड प्राविधिक शिक्षा परिषद, ये तीनों पॉइंट आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, 270 किलोमीटर नंदा राजा राज धार्मिक यात्रा कितने दिन में पूरी होती है? तो देखिए नंदा देवी राजात यात्रा कब कितने टाइम में पूरी होती है?
यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 19 से 20 दिन में, ये आपको याद रखना है। 19 से 20 दिन लग जाते हैं नंदा राजजात यात्रा को पूरे होने में। और ये 270 नहीं 280 किलोमीटर की पद यात्रा है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा। नंदा राजजात यात्रा गढ़वाल व कुमाऊं की सांस्कृतिक एकता का प्रतीक है और ये विश्व की अनोखी पद यात्रा है जो कि 12 वर्ष में एक बार होती है। और 20वीं सदी की प्रथम नंदा राजजात यात्रा कब हुई थी? वर्ष 1905 ईस्वी में। नंदा राजजात यात्रा चमोली के कासवा गांव के पास नौटी नामक स्थान में नंदा देवी मंदिर से होमकुंड तक जाती है और यह यात्रा चांदपुर गढ़ के राजकुंवर द्वारा संपन्न कराई जाती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदू और धर्मराज साप्ताहिक पत्रों का संपादन किसने किया? हिंदू और धर्मराज साप्ताहिक पत्रों का संपादन किया था किसने? श्रीदेव सुमन ने। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आप सभी को ये सेशन पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर लीजिए। आप सभी लोग जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और सेशन ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। चलिए अगला देखेंगे, बाझड़ त्यौहार कब मनाया जाता है? तो देखिए बाझड़ जो त्यौहार है ये आपका किस ऋतु में? वर्षा ऋतु में मनाया जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, चौबटिया गार्डन कहाँ पर स्थित है? चौबटिया उद्यान या चौबटिया गार्डन है आपके कहाँ पर? रानीखेत में। और रानीखेत कहाँ पर, किस जनपद में है? अल्मोड़ा जनपद में। रानीखेत के चौबटिया में फल संरक्षण एवं शोध केंद्र है, ये भी आपको याद रखना है। और चौबटिया को क्या कहा जाता है? आर्चर्ड कंट्रीज को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, high altitude plant physiology research centre कहाँ स्थित है? तो देखिए high altitude plant physiology research centre ये है आपके कहाँ पर? श्रीनगर में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गंगा की निम्न सहायक नदियों में से कौन सी नदी उत्तरमुखी है? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गंगा की सहायक नदियां तो सभी होंगी और इसमें से उत्तरमुखी बतानी है, कौन सी नदी उत्तरमुखी है। तो बहुत ध्यान से इस क्वेश्चन को आप सभी लोग समझिएगा। गंगा में उत्तर की ओर से आकर मिलने वाली प्रमुख सहायक नदी कौन-कौन सी है? देखिए उत्तर की ओर से, ध्यान से सुनिएगा इस क्वेश्चन को, गंगा में उत्तर की ओर से आकर मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियां हैं यमुना, घाघरा, बागमती, रामगंगा, करनाली, जिसको सरयू भी बोला जाता है, तो करनाली, इसके अलावा ताप्ती, गंडक, कोसी और काक्षी। ये आपको याद रखना है। गंगा में उत्तर की ओर से आकर मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियां हैं यमुना, घाघरा, बागमती, रामगंगा, करनाली, जिसको सरयू भी कहा जाता है, इसको सरयू भी कहा जाता है, ताप्ती, इसके अलावा गंडक, कोसी और काक्षी हैं। तथा दक्षिण के पठार, दक्षिण के पठार से आकर मिलने वाली जो प्रमुख नदियां हैं वो कौन-कौन से हैं? दक्षिण के पठार से मिलकर, दक्षिण के पठार से आकर इसमें मिलने वाली प्रमुख नदियां हैं सोन नदी, बेतवा नदी, केन नदी, केन नदी हो गया, इसके अलावा दक्षिणी टोंस हो गया, दक्षिणी टोंस। तो ये नदियां जो हैं ये कहाँ से? दक्षिण के पठार से आकर मिलती हैं, यानी दक्षिण दिशा से ये नदी निकलती हैं, ये आपको याद रखना है। तो यमुना गंगा की प्रमुख सहायक नदी हिमालय के बंदरपूंछ चोटी के आधार पर यमुनोत्री हिमखंड से निकलती है। और प्रमुख सहायक नदी पूछी जाए तो कौन सी है? यमुना है। तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि गंगा की निम्न सहायक नदियों में से कौन सी नदी उत्तरमुखी है? तो देखिए उत्तरमुखी कौन सी होगी? जो दक्षिण से निकलेगी, दक्षिण से निकलेगी तो उसका मुख उत्तर को होगा ना। जो उत्तर से निकलेंगी उनका मुख किस साइड को होगा? दक्षिण को होगा या फिर किसी और दिशा में होगा। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि दक्षिण से जो नदी निकली है कौन सी नदी है इनमें से? सोन नदी। तो सोन नदी आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये कौन सी नदी है? उत्तरमुखी नदी है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। और यमुना गंगा की प्रमुख सहायक नदी है जो हिमालय की बंदरपूंछ चोटी के आधार पर यमुनोत्री कांठा हिमनद से निकलती है। यमुनोत्री हिमखंड से यह नदी निकली है। तो कौन कौन सी सहायक नदी है गंगा की, ये आपको याद रखना है। उत्तर की ओर से कौन सी सहायक नदियां आती हैं गंगा की और दक्षिण की तरफ से कौन सी आती हैं, दोनों ही याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है Indo Tibet border police academy कहाँ पर स्थित है? Indo Tibet border police academy ये आपकी कहाँ पर स्थित है? मसूरी में। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल यानी कि I T B P, I T B P बल की जो स्थापना है ये कब की गई थी? 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को इसकी स्थापना हुई थी। और आईटीबीपी राष्ट्र का एक विशेष सशस्त्र पुलिस बल है जो अपने जवानों को गहन सामरिक प्रशिक्षण के अलावा पर्वतारोहण और स्कीइंग समेत अन्य कई विधाओं में प्रशिक्षण प्रदान करता है और आईटीबीपी हिमालय क्षेत्र में प्राकृतिक आपदाओं के लिए फर्स्ट रिस्पॉन्डर के रूप में राहत व बचाव अभियानों का संचालन भी करती है। और लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस सेशन का, उत्तराखंड के बी मोहन नेगी किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए बी मोहन नेगी जो है इनका संबंध किस क्षेत्र से है? इनका संबंध है चित्रकारी से। चित्रकार हैं बी मोहन नेगी, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो ओके गाइस, आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।